नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforce exam paper में। तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं मैथ के मॉक टेस्ट के बारे में, जिसमें आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे और अगर आपने अच्छी तैयारी की है तो दस में से दस करके दिखाइएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, आप लोगों के सामने क्वेश्चन नंबर एक दिखा हुआ है कि अंडर रूट बत्तीस प्लस अंडर रूट अड़तालीस बटे अंडर रूट आठ प्लस अंडर रूट बारह, इसको हमें सॉल्व करके मान निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके लिए क्या करेंगे हम, लिखा हुआ है अंडर रूट बत्तीस, तो इसके लिए हम लिख सकते हैं बत्तीस को कि चार गुणे चार, चार सौ को सोलह दूनी बत्तीस, दो इतना लिख सकते हैं। और प्लस का लिखा हुआ है अंडर रूट अड़तालीस को लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पर कि चार गुणा चार, चार चौको सोलह तीन अड़तालीस इतना लिख सकते हैं। और बटे में देखिए लिखा हुआ है अंडर रूट आठ, इसको लिख सकते हैं अंडर रूट, ठीक है, दो गुणे दो गुणे दो, दो दूनी चार दूनी आठ, और प्लस लिखा हुआ है अंडर रूट बारह, इसको लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे तीन, ठीक है, क्या लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे तीन, दो दूनी चार तीन बारह, इतना लिख सकते हैं। अब देखिएगा आप लोग सबसे समझिएगा बात, यहाँ देखिएगा चार कॉमन में जोड़ा बन रहा है तो इसको हम लिख सकते हैं कि चार अंडर रूट दो, ठीक है। आगे देखिएगा चार यहाँ पर भी मिल रहा है तो उसको लिख सकते हैं प्लस का चार अंडर रूट तीन, और बटे देखिएगा दो मिल जाता है तो लिखेंगे इसके हम दो अंडर रूट दो, और प्लस अगर बात करें लिखा हुआ है दो मिला यहाँ पर भी कम जोड़ा बना है तो दो अंडर रूट तीन, इतना हो गया है। तो बराबर देखिएगा यहाँ पर रूट, यहाँ पर देखिएगा चार कॉमन मिल रहा है, तो लिखेंगे चार, तो क्या बचा हमारा अंडर रूट दो प्लस अंडर रूट तीन बचा, ठीक है। और अगर देखिए नीचे देखिए हर में देखें तो यहाँ पर देखिएगा दो कॉमन मिल रहा है, दो लिख लेंगे, क्या बचा हमारा रूट दो और प्लस रूट तीन। अब देखिएगा आपका सवाल लग चुका है यहाँ पर, इसलिए कैंसिल हो गया है, और दो दूनी चार, तो दोस्तों देखिएगा इस प्रकार से हमारा आंसर आ जाएगा। Answer number option number A जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिएगा अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने लिखा हुआ है, इसको देख लें, इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। लिखा हुआ है कि छियानवे का आठ परसेंट, तो छियानवे गुणे आठ बटे सौ ये बराबर हो जाएगा, बराबर ये लिखा है क्वेश्चन मतलब लिख लेते हैं एक्स गुणे एक बटे पच्चीस, हमें मतलब एक्स का यहाँ पर वैल्यू निकालना है, ठीक है। देखिए पच्चीस एक पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, चार एक चार, चार दूनी आठ, एक ये हो जाएगा हमारा छियानवे दूनी, मतलब छियानवे दूनी हो जाएगा एक सौ बानवे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा एक्स का वैल्यू कितना जाएगा एक सौ बानवे, हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब जब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया है। कह रहा है क्वेश्चन हमारा देखिएगा कि एक वृत्त की त्रिज्या देखिए आर बराबर चौदह मीटर, पूछ रहा है इसकी परिधि क्या होगी। देखिए वृत्त की परिधि क्या होती है टू पाई आर होती है, ठीक है। वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर, तो हो जाएगा बराबर दो गुणे पाई का मान बाईस बटे सात गुणे आर का मान कितना है चौदह, देखिएगा सात दूनी चौदह और बाईस चक्कू अठासी, तो हो जाएगा अठासी मीटर, परिधि हो जाएगा अठासी मीटर। इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिएगा। और देखिएगा अगला क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने आ गया है, पढ़िएगा इसको।
कह रहा है कि एक पतंग भूमि से पचहत्तर मीटर की ऊंचाई पर उड़ रही है, उसकी डोर भूमि के साथ इस स्तर से आठ थीटा थीटा का कोण बना रही है, आठ थीटा लिखा, थीटा का कोण बना रही है। लिखा हुआ है यदि इसमें कॉट थीटा बराबर आठ बटे पंद्रह है तो मान लें कि डोरी में कोई ढील नहीं है तो डोरी की लंबाई कितनी है, इतनी बात कह रहा है। सबसे पहले अगर इसकी बात करें, लिखा गया है हमें कि कॉट थीटा बराबर, समझिएगा लिखा हुआ है कॉट थीटा बराबर लिखा हुआ है आठ बटे पंद्रह ये लिखा हुआ है। तो सबसे पहले इसकी ही बात कर लेते हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर एक त्रिभुज बनाएं, ठीक है, कॉट थीटा बराबर क्या होता है, ये होता है आधार बटे लंब, ये होता है, ठीक है, आधार बटे लंब होता है। तो यहाँ पर देखिए हमें आधार दिया गया है थीटा, अगर इसको मान लेते हैं तो ये हमें आधार दिया गया है आठ, लंब दिया गया है पंद्रह। तो देखिएगा दोस्तों कर्ण कितना हो जाएगा वो हम चेक कर लेते हैं। कर्ण होता है अंडर रूट आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, ये तो होता है आठ का स्क्वायर करेंगे और पंद्रह का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ और पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ पच्चीस। जब इसको हम जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ नवासी। इसका वर्गमूल निकालेंगे आ जाएगा ये दो सौ नवासी का वर्गमूल कितना आएगा सत्रह। तो इस प्रकार दोस्तों हमारी कर्ण आ जाएगी सत्रह, कर्ण कितनी आ जाएगी, कर्ण हमारी आ जाएगी सत्रह, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो उसको समझिएगा। तो देखिए अगर हम इसका यहाँ से अगर हम साइन थीटा का वैल्यू निकालें तो यहाँ पर साइन थीटा का वैल्यू दोस्तों हमारा कितना जाएगा, होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब है पंद्रह और कर्ण आ जाएगा सत्रह, तो हो जाएगा पंद्रह बटे सत्रह, ठीक है। एक साइन थीटा का वैल्यू आ गया है। और देखिए आप बात कीजिएगा, इसमें लिखा हुआ है कि एक पतंग भूमि से पचहत्तर मीटर की ऊंचाई पर उड़ रही है। बात समझिएगा, फिर से एक बार कुछ चित्र बना लेते हैं, इसको समझिएगा। लिखा रहा है कि एक पतंग जो है भूमि से पचहत्तर मीटर की ऊंचाई पर उड़ रही है, तो ये ऊंचाई हो जाती है पचहत्तर मीटर, ठीक है, उड़ रही है ये। और कह रहा है कि उसकी डोरी भूमि से थीटा की कोण बना रही है, थीटा का कोण बन रहा है। और कह रही है कि मान लें कि डोरी में कोई ढील नहीं है, डोरी जो तनी हुई है इसमें कोई ढील नहीं है, तो पूछा कि डोली डोरी की लंबाई मान लेते हैं एक्स ज्ञात करनी है, ठीक है। इसके लिए हम साइन थीटा का जब वैल्यू निकालेंगे तो साइन थीटा का मान कितना आ जाएगा, लंब बटे कर्ण, लंब कितनी है पचहत्तर और कर्ण पता नहीं, कर्ण मतलब यक्स, डोरी की लंबाई यक्स मान लेते हैं, वही निकालनी है। अब देखिएगा साइन थीटा का वैल्यू यहाँ पे दिया गया है सत्रह पंद्रह बटे सत्रह और यहाँ पे हमें दिया गया है पचहत्तर बटे यक्स, ठीक है, याद कीजिएगा इसको। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, हमारा आंसर आ जाएगा। हमें दिया गया था पंद्रह बटे सत्रह और बराबर हमारा है पचहत्तर बटे यक्स, इसको सॉल्व कीजिएगा तो देखिएगा पंद्रह पंद्रह पचहत्तर और सत्रह पंद्रह पचासी, यक्स का वैल्यू कितना जाएगा दोस्तों, हो जाएगा पचासी मीटर। यक्स का मान मतलब क्या हो गया, यहाँ पर ये डोरी की लंबाई कितनी आ गई, पचासी मीटर आ गई। ऑप्शन नंबर ये हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, लिखा हुआ है कि यदि p बराबर हमें दिया गया है निन्यानवे तो इसका मान ज्ञात कीजिएगा, p अपान में into p square plus three p और प्लस थ्री इतना लिखा हुआ है, इसका मान निकालना है। अगर हम इसका गुणा करें तो क्या हो जाएगा हमारा p cube plus three p square और प्लस थ्री पी। अगर दोस्तों यहाँ पर हम एक जोड़ लें एक घटा लें तो ये हमारा सूत्र बन जाता है, वो कौन सा, पी प्लस यहाँ पर वन का होल क्यूब ये हो जाएगा कि पी क्यूब प्लस वन का cube a cube plus b cube होता है plus three a b, three a b into a plus b करेंगे तो इतना हमारा आ जाएगा माइनस का एक, ठीक है, इतना हमारा सूत्र बन जाएगा। अब देखिए लिखा हुआ है पी का वैल्यू दिया गया निन्यानवे, तो यहाँ पर हो जाएगा निन्यानवे और प्लस एक, सौ का एक क्यूब और माइनस एक इतना हो गया है, मतलब आ गया है कि सौ का क्यूब माइनस एक इतना आ गया है। इसको हम आगे सॉल्व कर लेते हैं, ध्यान कीजिएगा सौ का क्यूब माइनस एक आ गया है। कैसे सॉल्व करें, लिखेंगे सौ का क्यूब है ये, तो सौ का क्यूब और माइनस का एक, इसको सॉल्व करना है। सौ का क्यूब करेंगे हो जाएगा जीरो डबल जीरो, फिर एक बार फिर एक बार जीरो माइनस का एक कर दीजिएगा तो नौ नौ नौ, यहाँ पर भी नौ नौ, इतना हो जाएगा दोस्तों हमारा। इस प्रकार से हमारा राइट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करें तो देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, इसको देखते हैं। लिखा हुआ है कि अगर एक्स प्लस एक बटा एक्स बराबर लिखा हुआ है दो, तो उसका वैल्यू निकालना है हमें, ठीक है। इसको अगर थोड़ा सा सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, इसका अगर मल्टीप्लाई करें हो जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस का वन बराबर हो जाएगा हमारा ये टू एक्स, ये इसको लेकर इधर तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का वन बराबर हो जाएगा जीरो। इसका मतलब दोस्तों यहाँ पर क्या है, इसको हम लिख सकते हैं कि ये हमारा एक्स माइनस एक का होल स्क्वायर है। क्या होता है, A square plus B square A square plus B square minus two B होता है, तो हमारा ये फॉर्मूला बन गया है। अगर यहाँ से वैल्यू निकालें तो दोस्तों एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा एक, एक्स का मान एक निकल के आ गया है, तो देखिएगा एक्स की बारह वैल्यू कितनी है, बारह है, तो एक की वैल्यू बारह और माइनस एक बटा एक की वैल्यू बारह, तो दोस्तों ये हमारा कितना आ जाएगा, एक की वैल्यू बारह करेंगे तो भी एक आ जाएगा माइनस का एक, तो इसका एक से एक जाएगा क्या आ जाएगा जीरो, हमारा आंसर आ जाएगा जीरो, मतलब ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करें देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, इसको समझते हैं इसको अच्छी तरीके से, देखिएगा पढ़ लीजिएगा इसको अच्छी तरीके से। सवाल कह रहा है कि एक त्रिभुज के दो कोणों की माप दी गई है हमें चार अनुपात पाँच, ठीक है, चार अनुपात पाँच दो कोणों की माप दे रखी है, और कह रहा है यदि इन दोनों कोणों के मापों का योग तीसरे कोण के बराबर है तो लघुत्तम कोण सबसे छोटा कोण ज्ञात करना है। अब देखिए सबसे पहले अगर बात करें तो यहाँ पर देखिएगा कोण हमें मान लें अनुपातिक अगर एक्स है तो दोस्तों एक कोण हमारा हो जाएगा चार एक्स और एक हो जाएगा दोस्तों हमारा पाँच एक्स, ठीक है, दो कोण हमारे हो जाएंगे। कह रहा है इन दोनों कोणों के मापों का योग तीसरे कोण के बराबर है, तो तीसरा कोण कितना हो जाएगा, इन दोनों का योग कितना हो जाएगा चार पाँच नौ एक्स, तीसरा कोण हमारा हो जाएगा नौ एक्स। हमारे तीनों को पता हो गया, आपको मालूम है त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। तो देखिएगा चार एक्स प्लस का पाँच एक्स प्लस का नौ एक्स बराबर दोस्तों कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश, सही तो हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखिएगा तो चार पाँच नौ नौ अठारह, अठारह एक्स वाला दोस्तों आ गया हमारा एक सौ अस्सी और अठारह दशमलव एक सौ अस्सी दस आ गया है। एक्स का वैल्यू दोस्तों कितना आ गया, एक्स का वैल्यू हमारा आ गया दस। अब हमें निकालना है लघुत्तम कोण, मतलब सबसे छोटा कोण निकालना है, तो चार एक्स है सबसे छोटा, मतलब चार दशमलव चालीस, तो हो जाएगा हमारा चालीस, मतलब ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करें देखिएगा अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया है कि दो यदि दो संपूरक कोणों में चवालीस का अंतर है तो इनमें से एक कोण है, ये बताना है आप लोगों को। देखिए संपूरक कोण क्या होता है कि जिन दो कोणों का योग जो होता है वो एक सौ अस्सी अंश उन्हें संपूरक कोण कहते हैं। तो देखिए योग तो होता है कितना होता है, वो होता है एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। और अंतर दिया गया है आप लोगों को कि अंतर दिया गया है चवालीस डिग्री का, तो इसमें से हमें एक कोण बताना कौन सा है। अगर इसको हम जोड़ दें तो इसे कैंसिल हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा टू एक्स, ठीक है। इसको जोड़ लीजिएगा तो हो जाएगा ये हमारा चार, और इधर दोस्तों कितना जाएगा इसे हमें चेक कर लेना यहाँ पर देखिए आठ चार बारह दो हासिल लगा, आठ चार बारह दो हासिल लगा एक, मतलब दो सौ चौबीस हो जाएगा। तो देखिए कितना दो एक दो दो एक दो दो दूनी चार, एक सौ बारह आ गया एक, एक एक सौ बारह आ गया, दूसरा कितना जाएगा एक सौ अस्सी में से आप एक सौ बारह घटा लीजिएगा, देखिए दस से दो जाएगा कितना बचेगा यहाँ पर आठ बचेगा, सात से जाएगा छः, तो दोस्तों एक आ जाएगा हमारा एक सौ बारह, एक आ जाएगा अड़सठ, दो कोण आ जाएंगे। अब कहता है इनमें से कौन सा एक है, तो यहाँ पर अड़सठ दिया गया है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखिएगा अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया है, इसको आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब लिखा हुआ है यहाँ पर कि बाई अनुपात यक्स आप लोगों को दिया गया है चार अनुपात पंद्रह, और पूछा गया है एक्स माइनस वाई बेटे एक्स प्लस वाई, ये पूछा गया है। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर, यहाँ पर लिख लें अगर हम एक्स अनुपात वाई, तो दोस्तों हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह अनुपात चार, ये तो हो जाएगा हमारा पलट जाएगा। अगर दोस्तों अनुपात को बटे में लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं एक्स बटे वाई बराबर हमारा आ गया है यहाँ पर कि पंद्रह बटे चार आ गया है। आप लोगों ने योगांतर अनुपात जानते होंगे, आप लोग योगांतर अनुपात लगा दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है, कि यहाँ पर योगांतर अनुपात का फॉर्मूला हमारा होता है, उसको लगा सकते हैं आप लोग। देखिए लग जाएगा वो यहाँ पर, कैसे लगाते हैं उसको देखते हैं। यहाँ पर लिखते हैं अंश माइनस हर बटे अंश प्लस हर करेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस का बाई और बटे एक्स प्लस का बाई बराबर आगे भी लग जाएगा, हो जाएगा पंद्रह माइनस का चार और बटे यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह प्लस का चार, इतना हो जाएगा, ठीक है। यहाँ लग गया तो पंद्रह से जब चार जाएंगे कितना बचेगा दोस्तों हमारा, हमारा बचेगा ग्यारह और बटे उन्नीस, हमारा ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, लिखा हुआ है कि यदि किसी घन का विकर्ण की लंबाई दी गई है आठ रूट तीन तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए घन का विकर्ण होता है हमारा भुजा गुणे रूट तीन, ठीक है, ये होता है बराबर हमें दिया गया है आठ गुणे रूट तीन, ये दिया गया है। रूट तीन से रूट तीन कैंसिल, भुजा हमारी कितनी आ गई, भुजा हमारी आ गई आठ। पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा गया है, पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है छः गुणे भुजा स्क्वायर, ठीक है, ये होता है छः गुणे भुजा स्क्वायर, तो बराबर हो जाएगा छः गुणे और आठ का वर्ग कितना होता है, आठ चौंसठ, चौंसठ हो जाएगा। गुणा करिएगा तो छः चौक चौबीस के चार लगे दो, छः छत्तीस सैंतीस अड़तीस, तीन सौ चौरासी आ जाएगा, तीन सौ चौरासी, मतलब ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से हमारा आज का मॉक टेस्ट कंप्लीट हो गया है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल से नए जुड़े हुए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।